ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल। देखिए, एकादशी का विशेष दिन आ गया ही और ये दिन समर्पित होता ही विष्णु भगवान को। तो आज के इस उपाय में आपको इस प्रकार से स्वधा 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 वाला ये विशेष उपाय कर लेना है। इस उपाय करने के बाद भगवान विष्णु की असीम कृपा आप पर होगी, सारी मनोकामनाएं इच्छाएं पूर्ण होने लगेगी। तो सिर्फ और सिर्फ एकादशी वाले दिन इस उपाय को करने से नहीं चूकना ही। उसके बाद जो मांगोगे वो फल के रूप में प्राप्त होगा। तो शिव पुराण का एकादशी का विशेष उपाय ही कैसे करना है वो तो हम बहुत अच्छे से समझाएंगे। उसके पहले इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दें, कम से कम पाँच लोगों के साथ व्हाट्सएप पर वीडियो को शेयर करें, लोगों की मदद करें। तो इस वाले उपाय में जो सबसे पहले सामग्री चाहिए वो है दीपक। तो इस प्रकार से आपको एक गोल बत्ती का दीपक ले लेना है और जलाने के लिए आपको उसमें घी डाल देना है। साथ ही साथ आपको तांबे का लोटा लेना है और उस तांबे के लोटे में आपको अपने घर से, किचन से शुद्ध जल भर लेना है। और अगर आप पर, आपके घर पर गंगा जल है तो गंगा जल की कुछ बूंदें आपको जल के लोटे में सम्मिलित कर लेना ही, मिला लेना ही। और फिर इन बताइए सभी सामग्री को लेकर महादेव जी के मंदिर चले जाना। सुबह शाम इस उपाय को कर सकते हो। देखिए, इस वाले उपाय में करना क्या है, सबसे पहले जो आपके पास तांबे का लोटा है, ठीक है, उस तांबे के लोटे को उठाना ही और धीरे धीरे कर कर पूरा पूरा जल शिवलिंग के ऊपर उड़ेल देना ही, समर्पित कर देना ही, पंचाक्षर षडाक्षर मंत्रों का स्मरण करते हुए जल समर्पित कर दिया। उसके बाद आपको शिवलिंग के पास बैठ जाना ही और ताली बजानी है, ताली बजानी है, फिर बोलना है स्वधा, फिर आपको ताली बजानी है, फिर बोलना है स्वधा, फिर आपको ताली बजानी है, फिर बोलना है स्वधा। यानी कि आपको तीन बार ताली बजानी है और स्वधा माता का स्मरण करना है। देखिए, ये स्वधा माता है ना, ये पार्वती माता जी की नानी है। तो जो भी व्यक्ति एकादशी वाले दिन स्वधा का स्मरण कर, करते हुए जल को समर्पित कर देता है तो स्वधा माता की असीम कृपा उस व्यक्ति पर होती है, सारी कामना इच्छा पूर्ण होती है और समस्या भी समाप्त होती है। तो इस प्रकार से आपको जल को समर्पित कर देना है। उसके बाद जो एक गोल बत्ती का दीपक है उसको आपको शिवलिंग के पास रखकर प्रज्वलित कर देना है, जला देना है। दीपक जला दिया। साथ ही साथ अगर आपको टाइम मिले तो स्वधा पाठ का जो स्वधा स्त्रोत का पाठ कर लेना आपको, स्वधा स्त्रोत का पाठ। देखिए, गुरुजी कहते हैं कि जो भी व्यक्ति एकादशी वाले दिन इस प्रकार से स्वधा स्त्रोत का पाठ कर लेता है ना, तो उस व्यक्ति को सौ बार श्राद्ध करने का पुण्य मिलता है और साथ ही साथ जितने भी तीर्थ स्थान है वहाँ पर जाने का फल प्राप्त होता है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि मात्र एकादशी वाले दिन एक स्वधा का, स्वधा पात्र, स्वधा पाठ का स्त्रोत कर लेते हो, ठीक है, मंत्र जो मंत्र है उनका उच्चारण कर लेते हो तो आपको सौ बार श्राद्ध करने का फल तथा जितने भी तीर्थ स्थान है वहाँ पर जा, जाने का फल प्राप्त होता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये उपाय ही आपको जरूर कर लेना ही।
और जैसा कि हमने बताया है, इस उपाय करने के बाद समस्या भी समाप्त होगी, कामना भी पूर्ण होगी। तो एकादशी का विशेष उपाय है, इस उपाय को करने से नहीं चूकना ही। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो, पांच लोगों के साथ व्हाट्सएप पर वीडियो को शेयर करें, उन लोगों की मदद करें। ओम नमः शिवाय।